हेलो फ्रेंड्स, मैं Gaurav Mahamana Unacademy के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। Let's crack Rajasthan exam on India largest learning platform Unacademy. Hello Jeena Meghwal ji, यहाँ पर मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है कि जैसे मैंने नेट जेआरएफ एग्जाम क्लियर किया, राजस्थान यूनिवर्सिटी के History डिपार्टमेंट से पीएचडी चल रही है, ras मेंस भी लिखे हैं और साथ में फोर ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस भी है। Now crack RPSC with India largest learning platform का गेट प्लस Subscription लाइव तथा रिकॉर्डेड कोर्सेज इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ किस तरीके से आप पढ़ सकते हो। Now how to register for Unacademy. Unacademy के लिए किस तरीके से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है। सबसे पहले आप Unacademy Learning App को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिए, फिर उसके बाद आपकी स्क्रीन के सामने गेट Subscription का बेल आइकन आएगा। RPSC सेक्शन में जाइए और RPSC Subscription को प्रेस कीजिए, choose a plan and proceed. इसमें फीस स्ट्रक्चर है, वन मंथ्स का है, थ्री, सिक्स, ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर मंथ्स। मेरी सलाह है कि आप ट्वेल्व मंथ्स का RPSC Subscription लीजिए, जिसकी फीस है सेवन थाउजेंड रुपीज़। यहाँ पर मेरा प्रोमो कोड GAURAVM या रेफरल कोड यूज करती हो G A U R A V M, तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और आपकी फीस हो जाएगी सेवन थाउजेंड की जगह सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़। यदि आप दो साल का या फिर चौबीस महीने का RPSC Subscription लेते हो तो आपकी फीस है एट थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पर भी प्रोमो कोड यूज़ करोगे तो दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और आपकी फीस में सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये हो जाएगी। ठीक है ना। तो जल्दी से जल्दी RPSC Subscription लीजिए, अपने एग्जाम को क्लियर कीजिए। एक बार यदि आप RPSC Subscription ले लेते हो तो यहाँ पर क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं। What you will get on India largest learning platform Unacademy. First है डेली लाइव क्लासेस, सेकंड है लाइव टेस्ट तथा क्विजेस, थर्ड है स्ट्रक्चर कोर्सेज और फोर्थ है Unlimited Access. Daily live classes में आप एजुकेटर के साथ एंगेज हो सकते हो, उससे चैट कर सकते हो, उससे डिस्कस कर सकते हो और डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। सेकंड है लाइव टेस्ट तथा क्विजेस के अंदर आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हो। यदि आप डेली मोड में मॉक टेस्ट तथा क्विजेस को ज्वाइन करते हो तो आप समझ सकते हो कि मैं कहाँ स्टैंड कर रहा हूँ, कितनी और प्रिपरेशन करने की आवश्यकता है। थर्ड है स्ट्रक्चर कोर्सेज। जितने भी RPSC एग्जाम करवा रही है या फिर अधीनस्थ बोर्ड एग्जाम करवा रहा है उसके कोर्सेज है, जैसे ras फाउंडेशन कोर्स अभी स्टार्ट स्टार्ट हुआ है, एसीएफ का बैच चल रहा है, इस तरीके से पटवार का बैच चल रहा है। तो सभी के कोर्सेज को स्ट्रक्चर किया गया है सिलेबस के अकॉर्डिंग, जिससे कि आपकी बेहतर तैयारी हो सके। फोर्थ है Unlimited Access. एक बार यदि आप Subscription ले लेते हो तो रिकॉर्डेड कोर्सेज तथा लाइव कोर्सेज को आप अपने किसी भी डिवाइस पर देख सकते हो और पीडीएफ की सुविधा उपलब्ध है हिंदी तथा इंग्लिश के अंदर। तो जल्दी से जल्दी RPSC Subscription लीजिए जिससे कि आप एग्जाम को क्लियर कर सकें। धन्यवाद। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है राजस्थान की चित्रकला। हेलो शालिनी सिंह जी, हेलो जीना मेघवाल जी।
आज का जो विषय है हमारा राजस्थान की चित्रकला है। चित्रकला के संदर्भ में हम देखेंगे कि यहाँ से किस किस तरीके से RAS प्रीलिम्स में, RAS प्रीलिम्स, RAS मेंस और अन्य एग्जाम, जैसे कि अन्य एग्जाम कौन से, पटवार भर्ती में, कॉलेज लेक्चर के अंदर, यहाँ से क्वेश्चंस किस किस तरीके के क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं, तो उसके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। देखो, चित्रकला से एक ना एक क्वेश्चंस हर एग्जाम से, एक से दो क्वेश्चंस, यदि वो कैसा, यदि वो ऑब्जेक्टिव या मल्टीपल क्वेश्चंस का एग्जाम है, यानी ऑब्जेक्टिव पेपर है, वन डे एग्जाम है, तब भी उसमें क्वेश्चंस बनेंगे। और RAS मेंस में तो हर बार ही क्वेश्चंस बनता है। तो राजस्थान की चित्रकला बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ से कोई ना कोई क्वेश्चंस बन सकता है। क्वेश्चंस किस किस तरीके से बनते हैं आपके, एक तो ये पूछ लिया जाता है कि ये चित्रकार किस काल में, या फिर जैसे कि आप जो चित्रकला को डिवाइड करोगे, जैसे मेवाड़, मेवाड़ शैली अलग है, मारवाड़ अलग है, मारवाड़ के अंदर भी तीन चार शैली हैं, मेवाड़ के अंदर भी तीन चार शैलियां हैं, तो इस तरीके से डिवाइडेशन है। तो देखते हैं आगे। तो चित्रकला, राजस्थान की चित्रकला है आज का जो हमारा टॉपिक है, इसको देख लेते हैं, थोड़ा इसका रेफरेंस देख लेते हैं कि RPSC की बुक में क्या क्या दे रखा है इसके बारे में। राजस्थान की चित्रकला का क्षेत्र बहुत ही ज्यादा आ, नमस्ते अर्चना जी। तो राजस्थान की चित्रकला का क्षेत्र बहुत ही ज्यादा रिच है और यहाँ की चित्रकला विभिन्न शैलियों में चित्रित भी है। जैसे कागजों पर चित्र बना दिए जाते हैं, कपड़ों पर चित्र बना दिए जाते हैं, हवेलियों पर या फिर भित्ति चित्र भी बनाते हैं। आप देखते हो भित्ति चित्र हवेलियों, मंदिरों तथा महलों पर, अर्थात भिन्न भिन्न कैनवासों पर चित्र बना दिए जाते हैं। ये नहीं है कि एक कपड़े या कैनवास पे चित्र बना दिया गया, रॉक पेंटिंग भी बनाई जाती है। ठीक है, आप देखते हो उस्ता कला के अंदर ऊंट की खाल पर सोने की चित्रकारी कर दी जाती है। तो इस इस तरीके से कैनवास काफी तरीके के लिए जाते हैं। जैसे राजस्थान में अलानिया दर्रा कोटा के अंदर, बैराट जयपुर के अंदर और दर भरतपुर में कैसे रॉक पेंटिंग्स प्राप्त की गई हैं, शैलाश्रय, ठीक है ना, रॉक पेंटिंग्स प्राप्त की गई हैं। तो ये भी क्वेश्चंस कभी कभार बन जाता है सीधे सीधे कि जो शैलाश्रय या फिर गुफाओं के अंदर चित्र कहाँ कहाँ पर राजस्थान के किस किस जगह स्थित हैं, तो आपको पता होना चाहिए। आलनिया दर्रा तथा कोटा के अंदर, ठीक है, बैराट के अंदर गुफाओं के अंदर चित्र बने हुए हैं और दर एक स्थान है भरतपुर के अंदर भी चित्र बने हुए हैं। ठीक है, तो आदि मानव द्वारा बनाए गए रेखांकन प्रदेश की प्रारंभिक चित्रकला को दर्शाते हैं। ठीक है, इसी तरीके से उन्नीस सौ तिरपन के अंदर कोटा में चंबल घाटी पर और दर्रा अभ्यारण्य के अंदर झालावाड़ के निकट काली सिंध घाटी और अरावली में माउंट आबू तथा ईडर में चित्र शैलास्त्रों की खोज की गई है। अभी जो गुफा चित्र हैं उनकी भी खोज की जा चुकी है। ठीक है, अब देख लेते हैं जो राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभ कहाँ से होता है, विशुद्ध चित्रकला का प्रारंभ कहाँ से होता है, तो वो हम मानते हैं 1500 एडी के आसपास मान सकते हैं।
अगर बाई चांस क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि राजस्थानी विशुद्ध चित्रकला का प्रारंभ, मतलब बिल्कुल शुद्ध तरीके से, उसमें कोई भी मिलावट नहीं है, ना तो मुगल चित्रकारी की इतनी मिलावट है, यानी एक स्वतंत्र चित्रकला का प्रारंभ कब से होता है, तो वो 1500 एडी मानी जा सकती है। ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ से है राजस्थानी चित्रकला की? जन्मभूमि किसको बोला जाता है? मेदपाट को बोला जाता है, अर्थात मेवाड़ को। मेदपाट ही मेवाड़ का प्राचीन नाम है, तो ध्यान रखना मेदपाट या फिर मेवाड़, मेवाड़ की जगह मेदपाट दे दिया जाए ऑप्शंस में ए बी सी डी में, तो कंफ्यूज मत हो जाना। ठीक है, और ये किससे प्रभावित थी? आप अजंता का नाम ही सुनते हो, अजंता चित्र शैली से ये पूरे तरीके से प्रभावित थी। और राजस्थानी चित्रकला पर प्रारंभ में किस किस शैलियों का प्रभाव पड़ा है वो भी आपको याद रखना है कि जैन शैली स्टार्टिंग, राजस्थान में जो चित्रकला का प्रारंभ, प्रारंभिक जो शैली थी वो जैनियों ने ही स्टार्ट की थी, और गुजरात शैली का प्रभाव है और ब्रह्म शैली का। किंतु बाद में आप देखते हो कि मुगलों से संबंध जैसे जैसे राजस्थान की रियासतों से, जैसे आमेर रियासत है, मारवाड़ के अंदर जोधपुर रियासत है, और फिर बाद में आप मेवाड़ रियासत 1615 में मुगल मेवाड़ संबंध के बाद यहाँ पर भी प्रभाव आने लगता है। जैसे मुगल काल के अंदर यानी मुगल जो दरबार के अंदर चित्रकला जैसी चलती थी उसका प्रभाव भी राजस्थान शैलियों पर पड़ने लगा, ठीक है ना, स्थानीय शैलियों पर भी पड़ने लगा था। उससे पहले एक स्वतंत्र तरीके से चित्रकला यहाँ पर प्रारंभ हुई थी। कहाँ से हुई थी? मेदपाट या फिर मेवाड़ से। आगे चलते हैं, वो मैंने बता ही दिया आपको कि विशुद्ध राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभ कब से? 1500 एडी यानी 1500 ईस्वी के आसपास है। ठीक है, अब देख लेते हैं राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किसने किया है? आपने सुना होगा आनंद कुमार स्वामी। अच्छा, आपका क्वेश्चन दोबारा आ गया, कमलदीप सिंह जी का क्वेश्चन दोबारा हो गया कि ras कब होगा? ras हो जाएगा, टेंशन मत लो आप, अभी तो इंटरव्यू की डेट आने दो, ras 2018 के इंटरव्यू की डेट आने दो पहले। अभी ये कोर्ट के अंदर केस अटका हुआ है ras 2018 वाला, तो इसकी इंटरव्यू की डेट जैसी आ जाएगी आपकी तो वैसे ही आपकी वैकेंसी भी आ जाएगी, ठीक है ना, ras वाली। तो राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किसने किया था? आनंद कुमार स्वामी, जिसने जो बुक लिखी थी उस बुक का क्या नाम था? राजपूत पेंटिंग्स उस बुक का नाम था। ये भी आपको याद रखना है, राजपूत पेंटिंग्स उस बुक का नाम था। ये कई बार क्वेश्चंस पूछा गया है कि आनंद कुमार स्वामी की बुक है वो कौन सी है, उसका क्या नाम है? राजपूत पेंटिंग्स, जो कि 1916 में प्रस्तुत की गई थी, ठीक है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसी तरीके से डब्ल्यू एच ब्राउन थे, एक विद्वान थे, इन्होंने इंडियन पेंटिंग्स के अंदर इस प्रदेश की चित्रकला को क्या कहा है? राजपूत कला कहा है। अब इसमें यह दे रखा है कि किसने इसको राजपूत कला कहा है, किसने इसको राजस्थानी चित्रकला कहा है, ठीक है ना, इस तरीके से। हेलो करण मूंद।
ठीक है, मैंने आइडिया बता दिया आपको, RAS 2018 जैसे ही इसके इंटरव्यू स्टार्ट होंगे वैसे ही आपका नया नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना, तो ये ध्यान रखना डब्ल्यू एच ब्राउन ने अपने ग्रंथ इंडियन पेंटिंग्स के अंदर प्रदेश की चित्रकला को राजपूत कला कहा है। तो ये सीधे आपका RAS प्रीलिम्स या फिर मेंस के अंदर क्वेश्चंस या फिर, अ, कॉलेज लेक्चर कई EXAMS में पूछा जा सकता है। गुड इवनिंग करण। ठीक है, तो इंडियन पेंटिंग्स जो बुक लिखी है डब्ल्यू एच ब्राउन ने, उसमें राजपूत कला कहा गया है। ठीक है, और राजपूत पेंटिंग किसने लिखी है? आनंद कुमार स्वामी ने, जो कि सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किया था। ठीक है, इसके अलावा देख लेते हैं, राय कृष्णदास एक विद्वान थे, इन मतों का खंडन करते हुए कहा कि ये राजस्थानी चित्रकला है, क्योंकि इसमें राजस्थानी चित्रकला का नाम दिया था। किसने सबसे पहले दिया था? राय कृष्णदास ने नाम दिया था राजस्थानी चित्रकला का। ठीक है, इसके बाद देखते हैं मेवाड़ पर डॉक्टर मोती चंद्र श्रीधर अंधारे तथा आर के वशिष्ठ। ठीक है ना, तो सभी ने अलग अलग नाम दिए हैं। आगे चलते हैं, इसके बारे में देखते हैं राजस्थानी चित्रकला की विशेषता है। RAS मेंस के लिए ये महत्वपूर्ण टॉपिक है कि राजस्थानी चित्रकला की विशेषताओं पर कई बार 10 मार्क्स में या फिर 5 मार्क्स के अंदर क्वेश्चंस पूछा गया है। ठीक है ना, तो ये आप ध्यान रखना, RAS मेंस के लिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। किस वजह से? क्योंकि विशेषताएं पूछ लेता है, कौन कौन सी विशेषताएं। ठीक है, तो विशेषताएं में देखेंगे कि लोक जीवन से जुड़ाव रहता है। ठीक है ना, जो, जो देखते हैं आप आसपास जो जीवन देखते हैं, जैसे आप मारवाड़ शैली के अंदर देखोगे या फिर मेवाड़ शैली के अंदर, उसकी अन्य शैलियों में देखोगे, देवगढ़ शैली में देखोगे या फिर उनियारा शैली में देखोगे, तो आपको लोक जीवन यानी जो वहां के व्यक्ति जी रहे हैं उससे जुड़ाव रहता है। भाव प्रवणता यानी भावों की प्रधानता रहती है। ठीक है, भाव भंगिमा रहती है, विषय वस्तु की विविधता, विषय वस्तु यानी एक ही विषय पर चित्र नहीं बनाए गए हैं, अलग अलग विषयों पर बनाए गए हैं। देखो आमेर के अंदर हाथियों का चित्र बनाया जाता था, मुगल शैली का प्रभाव था। इसी तरीके से आप जा, आप देखते हो मारवाड़ के अंदर जितनी भी शैलियां जिनका विकास हुआ है वहां पर बादलों के चित्र बनाए गए हैं, आदमकद चित्र बनाए गए हैं, तो विविधता बहुत थी और बहुत सारे रंगों का यूज किया गया है यहाँ पर, जैसे लाल है, पीला है, चटकदार, नीले वीले, सभी रंगों का यूज किया गया है। और साथ में प्राकृतिक परिवेश, प्राकृतिक परिवेश का मतलब क्या हो गया, जो प्रकृति दर्शाई गई है। ठीक है, तो इस तरीके से चित्रकला के बारे में बताया गया। इसके अलावा और दूसरी विशेषता और कौन कौन सी होती है, धार्मिक तथा सांस्कृतिक स्थलों की चित्रकला। ठीक है, धार्मिक किताबों की, जैसे रामायण महाभारत के बारे में भी कई सारी बुक्स पर यानी चित्रित ग्रंथों का निर्माण किया गया। ठीक है, इसी तरीके से महलों के, किलों के, मंदिरों के, हवेलियों के चित्र दिखाए गए हैं, ये भी आप याद रखना। ठीक है, इसके अलावा ऋतुओं का वर्णन, ऋतुओं का वर्णन किसकी तरीके से श्रृंगारिक चित्रण किया गया है और ऋतुओं का मानव पर पड़ने वाले प्रभावों का चित्रकारों ने, पेंटर्स ने अपने हिसाब से अलग अलग वर्णन किया है। आगे चलते हैं, देखते हैं कितनी शैलियों में वर्गीकरण किया गया है। राजस्थानी चित्रकला का कौन कौन सी शैलियां होती हैं मुख्य, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए कौन सी शैली कहां पर स्थित है। सबसे पहले देखते हैं मेवाड़ शैली या फिर मेदपाट, इसका दूसरा नाम क्या है? मेदपाट। मेवाड़ शैली या फिर मेदपाट है, इसके अंदर कौन कौन सी शैली आती है या फिर राजस्थान की चित्रकला का प्रारंभ स्टार्टिंग कहां से होती है? मेवाड़ शैली से होती है। इसके अंदर चावंड शैली आती है। महाराणा प्रताप ने जब चावंड को अपनी राजधानी बनाया था, आपको पता है कि चित्तौड़गढ़ जो चित महाराणा हल्दी घाटी युद्ध के बाद चावंड को राजधानी बनाया था, तो उसी टाइम पीरियड में चावंड शैली का स्टार्टिंग की गई थी। उदयपुर शैली है, नाथद्वारा शैली है, कृष्ण भगवान के चित्र यहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये सारी की सारी मेवाड़ शैली के अंतर्गत ही आती है। हेलो विनोद जी, देवगढ़ उपशैली है इसी की, ठीक है ना, राजसमंद के पास सावर उपशैली है, शाहपुरा उपशैली है, भीलवाड़ा के अंदर बनेड़ा, बेंगू, केलवा आदि ठिकानों की कला है, यानी अलग अलग ठिकानों की कला है, यानी विविधता पाई जा रही है राजस्थान की शैलियों में। इसी तरीके से मारवाड़ शैली के अंदर कौन कौन सी उपशैलियों का डाला गया है, वो कौन कौन सी है? जोधपुर शैली देख सकते हो, जो जोधपुर के राजा महाराजा थे, जैसे देख सकते हो मानसिंह से लेकर राव जोधा लेकर जितने भी राजा हैं, बीकानेर में भी राठौर शासन के, किशनगढ़ शैली जो सबसे ज्यादा फेमस है, फैयाज अली तथा एरिक डिक्सन ने इसको प्रकाश में लेके आए थे। आपने सुना होगा भारत की मोनालिसा, ठीक है। अजमेर शैली है, नागौर शैली है, सिरोही शैली है। तो बाई चांस आ जाए आपसे मारवाड़ शैली के बारे में पूछ लिया जाए, या फिर आपको ये पूछ लिया जाए कि घाड़ेराव, घाड़ेराव जो शैली है वो किस शैली की उपशैली है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये शैली तो हमने देखी नहीं है। जो मेन मेन शैली पढ़ लेते हैं हम, जोधपुर शैली, बीकानेर शैली, किशनगढ़ शैली या फिर अजमेर शैली, नागौर शैली, तो ये शैलियां कहाँ से आ गई? तो आपसे इस तरीके के क्वेश्चंस भी प्रीलिम्स में या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप से बना सकता है। इसके अलावा देखते हैं हाड़ौती शैली में आपको पता है चार हैं, चार शैलियां हैं, तीन शैलियां हैं जो कि जिलों के हिसाब से, एक नहीं है, बारह उपशैली नहीं है और तीन जिलों के हिसाब से शैली है। ढूंढाड़ शैली में देख लो आप, बिल्कुल लगाएंगे आगे विनोद, टेंशन मत लीजिए आप। ये करेंगे जब हम राजनीतिक जन जागृति कराएंगे राजस्थान में, राजनीतिक जन जागृति, क्रांतिकारी आंदोलन वगैरह, उस टाइम पर हम ये वाला चलाएंगे। जब राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन चलाएंगे हम, पूरा का पूरा प्रजामंडल आंदोलन चलाएंगे, राजनीतिक जन जागृति चलाएंगे, पार्ट एक पार्ट दो, तो उस टाइम पर ये भी आपका टॉपिक लिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये ढूंढाड़ शैली में कौन कौन सी आती है? आमेर शैली हो गई, जयपुर शैली होगी, शेखावटी शैली होगी, अलवर शैली। ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है कि उनियारा शैली उपशैली जो है वो किस आ, किसकी उपशैली है, ठीक है। तो ये ढूंढाड़ी शैली की उपशैली है। इसी तरीके से ईसरदा है, शाहपुरा या सामोद आदि ठिकाने की कलाएं। आगे चलते हैं, एक बार देख लो मानचित्र के अंदर देख लो आप कौन कौन सा क्षेत्र है, कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी शैली है।
ये मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स का है, मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स का, ठीक है, ये ये वाला एरिया है जो। इसके अलावा देख लेते हैं आप ढूंढाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स है जिसकी ये उपशैलियां हैं। देख लो, ये रीजंस मैं बता देता हूं आपको, ये इस तरीके से डिवाइड किया गया, ठीक है। देख लो, मैं पहले ढूंढाड़ पर चलता हूं, इसके अंदर कौन कौन सी उपशैलियां आ रही हैं, ये हम इस तरीके से भी इसको बता सकते हैं। देखो ढूंढाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के अंदर देखो आप देख सकते हो सामोद भी आ रहा है, ठीक है, राजगढ़ उपशैली भी आ रही है, अलवर उपशैली आ रही है, ठीक है, उणियारा शैली आ रही है आपकी जो टोंक के अंदर स्थित है, उणियारा शैली, ठीक है ना। इस तरीके की जितनी भी उपशैली है इसके अंदर आ रही है। अब देखते हैं इसके बाद मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के बारे में देख लेते हैं एक बार हम। तो मारवाड़ के अंदर देखो जैसलमेर की उपशैली आएगी, बीकानेर की उपशैली आएगी और जोधपुर की आएगी, ठीक है, बाड़मेर वाली आएगी। इसके अलावा जो हमें ध्यान नहीं रहती है खड़ेराव आएगी, ठीक है ना। तो यहां तक है आपके, ठीक है। किशनगढ़ वाली किसके अंदर आएगी आपके, मारवाड़ उपशैली की है ये, मारवाड़ शैल, मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स की उपशैली कौन सी है, किशनगढ़, ठीक है ना, जो अजमेर के पास है ना, वो पता ही होगा आपका, सावड़ है एक। अब देख लेते हैं मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के अंदर कौन कौन सी आती है। और आपको पता है कि मेवाड़ से ही राजस्थान की चित्रकला का प्रारंभ होता है। किस किस तरीके से होता है मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स में देवगढ़ उपशैली देखते हो आप, देवगढ़ जो कि राजसमंद के पास ही है, नाथद्वारा भी राजसमंद के अंदर स्थित है, नाथद्वारा जो कृष्ण की लीला यानी पिछवाई कला के बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। आपके यहीं पर चावंड है, यानी तीन शैलियां आसपास ही आप देख सकते हो, नाथद्वारा शैली है, देवगढ़ शैली है और चावंड शैली है। एक सेकंड में इसको दोबारा क्लियर कर देता हूं, फिर साफ साफ दिखेगा। ये देखो आप, मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के अंदर कौन कौन सी उपशैलियां हैं। ये मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स है, ठीक है। नाथद्वारा शैली, चावंड शैली, यहाँ से राजस्थान की चित्रकला प्रारंभ होती है या फिर मेवाड़ का जो प्रताप के टाइम पर प्रारंभ होती है। देवगढ़ उपशैली भी यहीं पर है, राजसमंद के अंदर ही है। और इसके अलावा आपकी आ, और भी है उदयपुर शैली वगैरह, तो ये तीन चार ही इंपॉर्टेंट है। देख लेते हैं हाड़ौती वाली। हाड़ौती जो पेंटिंग्स है उसके अंदर कौन कौन सी शैलियां स्थित है। एक तो आपको पता है रॉक पेंटिंग के लिए बूंदी प्रसिद्ध है, ये तो पता ही है ना आपको, रॉक पेंटिंग के लिए बूंदी प्रसिद्ध है। एक है कोटा शैली, ठीक है ना, जिसमें जो दंगल के दृश्य दिखाए गए हैं। इसके अलावा हाड़ौती स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के अंदर झालावाड़ है, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये पेंट, ये Marwar school of paintings, Dhundhar school of paintings, Hadoti school of paintings और मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के अंदर उपशैलियां हैं। अब आप देखोगे इन शैलियों पर कहां कहां से प्रभाव पड़ा है। ये तो है नहीं है कि एक प्योरिटी के साथ साथ जो मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स आगे बढ़ती गई है, इस पर जो प्रभाव पड़ा है, देखो कांगड़ा यानी हिमाचल प्रदेश, जो हिमाचल प्रदेश में जो शैलियां प्रचलित थी वहां का भी जो पहाड़ी क्षेत्रों की जो शैलियां थी उसका प्रभाव राजस्थान की शैलियों पर पड़ा है, ठीक है। इसके अलावा मुगल आए थे, मुगलों का प्रभाव भी, मुगल मुगलों के साथ जो संबंध रहे थे उसका प्रभाव भी यहाँ पर पड़ा है, पूरे राजस्थान की शैलियों पर पड़ा है, ठीक है ना। तो अगर बाई चांस पूछ ले किस किस शैलियों का प्रभाव राजस्थान की चित्रकला शैली पर पड़ा है, तो हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा शैली का पड़ा है, ठीक है ना। और आपके एमपी में जो शैलियां प्रचलित थी, ठीक है ना, मालवा की, उनका भी प्रभाव पड़ा है, ठीक है। तो हम एक एक करके इन शैलियों के बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। एक बार देख लेते हैं, ब्राउन महोदय ने राजस्थान की चित्रकला को क्या कहा है, राजपूत कला कहा है। ये जो मेन मेन पॉइंट मैंने यहाँ पर नोट डाउन कर दिए हैं जिससे कि आपको ध्यान रहे। बाई चांस क्वेश्चंस पूछ ले तो फिर आप ये सोचो कि ये क्वेश्चंस कहाँ से आए, ठीक है। ब्राउन महोदय ने क्या कहा है, राजपूत कला कहा है, डब्ल्यू एच ब्राउन अभी मैंने बताया था, ठीक है। एस सी मेहता ने क्या कहा है, हिंदू शैली का है। आनंद कुमार स्वामी जो है, जिन्होंने सबसे पहले वैज्ञानिक आधार पर विभाजन किया था, उन्होंने क्या कहा है, राजपूत पेंटिंग्स, ठीक है, राजपूत चित्रकला शैली का है, ठीक है। और इसमें बताया गया है कि राजपूत चित्र शैली पहाड़ी शैली हिमाचल प्रदेश को भी शामिल किया गया। रामकृष्ण दास ने क्या कहा है, राजस्थानी चित्रकला का है, ठीक है। तो ये मैंने उसमें से अलग से डाल दिए जो जो मुख्य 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 पॉइंट है, इसकी यह पीडीएफ मिल जाएगी आपको, तो आप इसको अच्छे तरीके से याद कर सकते हैं। मेवाड़ को राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि कहा गया है और राजस्थान के सबसे प्राचीन चित्र कौन से हैं, जैसलमेर के जिनभद्र सूरी भंडार में संग्रहित हैं। और ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि राजस्थान के सबसे प्राचीन चित्र कौन से हैं, तो जैसलमेर के जिनभद्र सूरी भंडार में राजस्थान के सबसे प्राचीन चित्र संकलित हैं। मुख्य प्राचीन चित्र देख लो आप, ओग नियुक्ति व्रति, ओग नियुक्ति व्रति एक तो ये है, और दूसरा है दस वैकालिक सूत्र चूर्णी, जैन ग्रंथ है ये भी, ठीक है ना। और सबसे पहले जैनों ने सबसे पहले कागज पर चित्र बनाए थे और साथ में क्षेत्रीय भाषा में लिखना स्टार्ट किया था। तो सबसे पहले चित्रों में जो योगदान है, चित्रकारी में जो योगदान है वो जैनों का ही है। चलते हैं, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है। अब चलते हैं मेवाड़ शैली की तरफ चलते हैं, एक एक करके शैलियों को देख लेते हैं, एक एक करके सारी शैलियों का अध्ययन करते हैं।
बारह सौ साठ ईस्वी के अंदर रावल तेज सिंह के समय आहड़ में, आहड़ आपको पता है, आहड़ सभ्यता के बारे में आपने देखा होगा, आहड़ के अंदर श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक ग्रंथ चित्रित किया गया था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ये कई बार पटवार भर्ती में पूछा गया है, RAS प्रीलिम्स में भी पूछा जा चुका है, अन्य जगह भी पूछा गया है कि सबसे पहले जो मेवाड़ के अंदर कौन सा चित्रित ग्रंथ लिखा गया था, तो वो था श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। ये भी आप ध्यान रखना। तो चौदह सौ तैंतीस में मोकल के समय की बात थी, तो दिलवाड़ा के अंदर सुपार्श्वनाथ चरित्र नामक ग्रंथ को चित्रित किया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, महाराणा कुंभा का भी नाम लिया जाता है कि मेवाड़ की चित्रकला में इनका योगदान है। और आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि चावंड से मेवाड़ की चित्रकला शैली का स्वतंत्र विकास प्रारंभ होता है। स्वतंत्र विकास की बात की गई है जो कहाँ से होता है, महाराणा प्रताप के समय जब इन्होंने चावंड को राजधानी बनाया था। ठीक है, ये भी आप याद रखोगे, ऐसा ना हो कि आपसे पूछा जाए कि राजस्थान की चित्रकला शैली का प्रारंभ कहाँ से होता है। स्वतंत्र विकास की बात की है जो कहाँ से होता है, चावंड से होता है। इस समय कौन कौन से चित्र बनाए गए थे चावंड के अंदर? ढोला मारू का चित्र चित्रित किया गया था, जो कि राज वर्तमान के अंदर, प्रेजेंट के अंदर राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली में रखा गया है। ढोला मारू का चित्र ध्यान रखना आप, ठीक है ना। तो तीन चार फैक्ट हैं। पहले बारह सौ साठ में रावल तेज सिंह के समय श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक ग्रंथ चित्रित किया गया था। उसके बाद आपके महाराणा प्रताप के समय चावंड में मेवाड़ की चित्रकला शैली का स्वतंत्र विकास प्रारंभ हो गया था। आगे चलते हैं अब, ठीक है, आगे देखते हैं। इसके बाद क्या हुआ, महाराणा अमर सिंह के समय इस चित्रकला शैली का विकास आगे बढ़ता गया और महाराणा अमर सिंह के समय पर ही नासिरुद्दीन नामक एक चित्रकार ने रागमाला का चित्रण किया। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि रागमाला का चित्रण जो मेवाड़ के अंदर बनाया गया था वो किस चित्रकार ने बनाया था, और आपको ये भी ध्यान रखना है कि अमर सिंह के समय ये बनाया गया था। हाँ, पंद्रह सौ पिचासी में चावंड को राजधानी बनाया होगा इन्होंने, ठीक है ना, जब युद्ध हार रहे थे बार बार, ठीक है ना, किससे, अकबर की सेना से। उस टाइम पर चावंड एक सुरक्षित जगह देखी थी, वहीं पर चित्रकला का स्वतंत्र विकास हुआ था मेवाड़ की का, ठीक है। तो महाराणा अमर सिंह के समय चित्रकार थे नासरुद्दीन, ठीक है। तो एक चित्रकार रागमाला बनाया था, ये भी आप ध्यान रखना। इसके बाद बारह मासा का चित्र बनाया था, इसी ने बनाया था। नासरुद्दीन के दो चित्र हैं, एक तो रागमाला है और एक बारह मासा है, ठीक है ना। तो दोनों को ध्यान रखना है। और नासरुद्दीन किससे रिलेटेड है आपका, मेवाड़ या फिर चावंड शैली से रिलेटेड है, ठीक है। आगे चलते हैं।
महाराणा जगत सिंह के समय को मेवाड़ का गोल्डन पीरियड कहते हैं। मेवाड़ की चित्रकला का स्वर्ण काल किसको कहते हैं? महाराणा जगत सिंह के टाइम पीरियड को कहते हैं। क्यों कहते हैं? जिन्होंने इन्होंने चितेरों की ओवरी का निर्माण करवाया। चितेरों मतलब चित्रकला की ओवरी, स्कूल ऑफ पेंटिंग्स का निर्माण। इसको क्या बोलते हैं? School of paintings, school of paintings बोला जाता है, ठीक है। या फिर इसको क्या बोलते हैं, बाई चांस पूछ लीजिए जाए, तस्वीरों कारखानों भी बोला जाता है इसको, तस्वीरों कारखानों, ठीक है। तो जगत सिंह को याद रखना है आपको, चितेरों की ओवरी का निर्माण करवाया था या फिर स्कूल ऑफ पेंटिंग्स का निर्माण करवाया था। इसके अलावा इसको तस्वीरों कारखानों भी कहा जाता है, ठीक है। और जगत सिंह के समय कौन था? साहिबदीन नामक एक चित्रकार ने महाराणाओं के व्यक्तिगत या फिर आदमकद चित्र बनाए थे। व्यक्तिगत चित्र ध्यान रखना किसने बनाए हैं? साहिबदीन। अब आपको पता चल गया, एक तो इंपॉर्टेंट व्यक्ति कौन है? नासरुद्दीन, ठीक है, और एक दूसरा कौन सा है? साहिबदीन। तो दो को आपको ध्यान रखना है। दो ये दो पेंटर थे मेवाड़ के अंदर जो सबसे ज्यादा प्रचलित थे। नासिरुद्दीन किसके टाइम पीरियड में था? अमर सिंह के टाइम पीरियड में। इसके दो चित्र याद रखना, रागमाला का चित्रण किया था और बारहमासा का। और जगत सिंह के टाइम को क्या कहते हैं? गोल्डन पीरियड ऑफ पेंटिंग का, मेवाड़ का। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसने इसने चितेरों की ओवरी यानी स्कूल ऑफ पेंटिंग्स का खोला था, जिसमें क्या कहते हैं आप सीख सकते हो जाके, या फिर इसको क्या कहते हैं? तस्वीरारो कारखानों बोलते हैं। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं महाराणा संग्राम सिंह का टाइम पीरियड याद होगा आपको, सेकंड वाले का। उसके समय पर दो चित्र चित्रित किए गए थे, एक तो कलीला दमना और मुल्ला दो प्याजा के लतीफे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, कलीला दमना और मुल्ला दो प्याजा के लतीफे के ग्रंथ किस टाइम पर चित्रित किए गए थे? संग्राम सिंह द्वितीय के टाइम पीरियड पर, ठीक है। संग्राम सिंह सेकंड के समय एक चित्रकार और था नुरुद्दीन, वो तो नासिरुद्दीन था, ठीक है। ये कौन है? नुरुद्दीन है। नासिरुद्दीन और नुरुद्दीन दोनों अलग अलग हैं। इसने जगत सिंह सेकंड का चित्र बनाया था, ठीक है। जो मेवाड़ शैली है उसके अंदर शिकार के दृश्यों की चित्रकारी में थ्री डी इफेक्ट दिखाया गया, यानी त्रिआयामी प्रभाव दिखाया गया। उस टाइम पर भी थ्री डी इफेक्ट दिखा देते थे। मनोहर कृपाराम अन्य शैली के चित्रकार है। कभी कभार ये क्वेश्चंस भी पूछ लिया जाता है कि कदम वृक्ष की अधिकता किस शैली में सबसे ज्यादा की गई है, तो मेवाड़ शैली है, ठीक है। अब आपको चार से पांच चीजें याद रखनी है बस, केवल चित्रकला में। ज्यादातर हमारी भूलने की आदत हो जाती है तो भूल जाते हैं। पहली चीज क्या है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक ग्रंथ की रचना। दूसरा है स्वतंत्र विकास प्रारंभ हुआ चावंड से, डोला मारू चित्र बनाया गया सबसे पहले, ठीक है। उसके अलावा नासिरुद्दीन, ठीक है, नासिरुद्दीन ने रागमाला तथा इसके अलावा बारह मासा का चित्र भी बनाया था। रॉकी भाई कह रहे कुंभा की धरती से प्रणाम। बिल्कुल बिल्कुल प्रणाम, आपको भी प्रणाम।
ठीक है, इसके अलावा नासिरुद्दीन ने कौन कौन से चित्र बनाए थे? रागमाला और बारहमासा। ठीक है, और जगत सिंह के टाइम पीरियड को गोल्डन पीरियड ऑफ पेंटिंग्स का कहा जाता है, मेवाड़ की का। ठीक है, जगत सिंह के टाइम पीरियड को स्वर्णकाल क्यों कहते हैं? क्योंकि इसने स्कूल ऑफ पेंटिंग्स का निर्माण किया था। स्कूल ऑफ पेंटिंग्स अर्थात चित्रों की ओवरी का। और जगत सिंह के समय साहिब दीन नामक चित्रकार को ध्यान रखना, महाराणाओं के व्यक्तिगत चित्र बनाए थे। आगे चलते हैं, ठीक है, इसके अलावा देख लेते हैं देवगढ़ शैली, ये कहां पर है? नाथद्वारा के पास ही स्थित है देवगढ़ शैली। इसके बारे में ras प्रीलिम्स मेंस दोनों में काफी बार पूछा गया है, ठीक है ना, प्रीलिम्स मेंस दोनों में पूछा गया है। तो महाराणा जयसिंह के टाइम पीरियड की बात थी। महाराणा जयसिंह ने द्वारकादास चुंडावत को कौन सा ठिकाना दिया था? आपका देवगढ़ ठिकाना दिया था। अच्छा अच्छा, ठीक है, तो द्वारकादास चुंडावत को देवगढ़ ठिकाना दिया था 1680 के अंदर। वहीं से देवगढ़ की शैली का प्रारंभ हुआ था। ठीक है, देवगढ़ शैली में मोड़, मारवाड़ और आमरे तीन शैलियों का प्रभाव दिखाई देता है। ठीक है, इस शैली को प्रकाश में लाने का कार्य किसने किया था? श्रीधर अंगारे ने। तो इनका भी नाम ध्यान रखना अगर ras मेंस लिखने का मौका मिले तो, श्रीधर अंगारे के कारण। जय हिंद शोभित जी, जय हिंद कृष्णकांत जी, ठीक है ना। तो श्रीधर अंगारे इस शैली को प्रकाश में लाने का काम किया था। जैसे कि आप देखते हो डॉक्टर फैयाज अली, एरिक डिक्सन ने किसको लेके आए थे? किशनगढ़ शैली को प्रकाश में लेके आए थे। उसी तरीके से ये भी लेके आए थे। तो देवगढ़ शैली के प्रमुख उदाहरण देख लो आप, अघारारी ओबरी, ठीक है, और मोती महल के भित्ति चित्र, अर्थात भित्ति चित्रों का निर्माण किया जाता था देवगढ़ शैली के अंदर, अघारारी ओबरी और मोती महल के भित्ति चित्र। बाई चांस पूछ लिया जाए, सीधे सीधे क्वेश्चंस भी पूछा जा सकता है। और इसके अंदर हरे व पीले रंगों का यूज किया जाता था, ठीक है। इस पर ज्यादा ध्यान मत देना, नहीं तो आप भूल जाओगे कि किस शैली के अंदर कौन से रंग का यूज किया जाता था, ठीक है। हरे पीले रंग का सामान्य तरीके से याद करना बिल्कुल। अघारा की ओबरी, मोती महल, ठीक है, देवगढ़ शैली के प्रमुख उदाहरण है। और श्रीधर अंगारे को तो याद ही रखना है आपको। आगे चलते हैं, नाथद्वारा शैली के बारे में देख लेते हैं। नाथद्वारा शैली में पिछवाई चित्रण किया जाता है। नाथद्वारा शैली की मौलिक विशेषता, पिछवाई चित्रण क्या होता है? एक आपका कई मीटर का कपड़ा होता है, ठीक है ना, कपड़े के ऊपर भगवान कृष्ण की जो लीलाएं हैं, यहाँ पर लीलाएं छापी जाती हैं, भगवान कृष्ण की लीलाएं। कई मीटर का कपड़ा होता है, कपड़े के ऊपर भगवान कृष्ण की लीलाएं छापी जाती हैं, उसको क्या कहते हैं? पिछवाई बोलते हैं। और मूर्ति के पीछे लगा दिया जाता है। तो नाथद्वारा शैली का विकास या फिर उपशैली किसकी है? ये आपके मेवाड़ की शैली। और केले के वृक्षों की प्रधानता, ras 2016 मेंस के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। 2016 मेंस के अंदर ये क्वेश्चन आया था आपका।
दो मार्क्स का क्वेश्चन आया था ये नाथ द्वारा शैली का, सीधे सीधे पूछ लिया गया था, आपको केवल इसकी विशेषता बतानी थी। पिछवाई चित्रण किस तरीके से होता है, केले के वृक्ष की प्रधानता बता दो तो उससे आपका काम हो जाएगा। अच्छा, यूट्यूब से कितना कमा लेते हो? यहाँ तो सेवा चल रही है केवल, और वो भी निःशुल्क सेवा चल रही है। ठीक है, देखते हैं मारवाड़ शैली, देखते हैं आगे। मारवाड़ शैली के मैंने बताया था आपको इसके अंदर कौन कौन सी उपशैली है। जोधपुर उपशैली है, ठीक है ना, इसके अलावा बीकानेर उपशैली पढ़ेंगे, ठीक है, और भी उपशैलियों की बात करेंगे। जिस तरीके से चावंड उपशैली का प्रारंभ महाराणा प्रताप के समय हुआ था, उसी तरीके से मारवाड़ की जोधपुर शैली का विकास मालदेव के समय हुआ था। और मालदेव को क्या बोलते हैं, आपको कई बार बता चुका हूं, हशमत वाला शासक बोलते हैं कि नहीं, फारसी इतिहासकारों ने बोला है, और इसके बारे में आपको काफी कुछ याद भी होगा। तो जोधपुर शैली में क्या कहेंगे हम, मालदेव के समय स्टार्ट हुई थी, हशमत वाले शासक के समय स्टार्ट हुई थी, और राम और रावण के युद्ध के दृश्य बताए गए थे जिस तरीके से, यानी रामायण का चित्रांकन किया गया था इसमें, रामायण का चित्रांकन, राम और रावण के युद्ध हुए थे उनमें। और ये किसके अंदर किए गए थे, भित्ति चित्र, यानी दीवारों पे बनाए गए थे। अब दीवारों पर चित्र कैसे बना देते होंगे, गीला प्लास्टर कर देते होंगे। आपको पता है दीवारों पर चित्र किस तरीके से बनाए जाते हैं, उत्कीर्ण किए जाते हैं, गीला प्लास्टर कर दिया जाता है, उस पर चित्र उकेरे जाते हैं, जिसको क्या कहते हैं, उस्ता कला कहा जाता है। उस्ता कला देखेंगे हम बीकानेर उपशैली में, बीकानेर के अंदर देखेंगे उस्ता कला किसको कहते हैं, या फ्रेस्को भी बोला जाता है इसको, तो ये भी ध्यान रखना। ठीक है, चौकेला महल के अंदर भित्ति चित्र बनाए गए थे और एक ग्रंथ चित्रित किया गया था उत्तराध्ययन सूत्र, ये भी ध्यान रखना, उत्तराध्ययन सूत्र नामक ग्रंथ का चित्रण किया गया था। ठीक है, और इसके अलावा महाराजा सूर सिंह के समय ढोला मारू और भागवत पुराण के चित्र चित्रित किए गए थे। ढोला मारू की कहानी देखी होगी और भागवत पुराण के चित्र चित्रित किए गए थे। और एक चित्रकार थे यहाँ के वीर जी, वीर जी का नाम ध्यान रखना, इनने भी रागमाला का चित्रण किया किया था 1623 में। आपको पता है कि महाराज जसवंत सिंह का टाइम पीरियड ध्यान ही आपको, ठीक है, औरंगजेब के समय था, ठीक है, तो उस समय मुगल प्रभाव आ गया था, क्योंकि जसवंत सिंह तो ज्यादातर टाइम कहाँ रहते थे, आ, बाहर, जहां पर मुगलों की सेवा में रहते थे, तो उस टाइम पर मुगल प्रभाव भी आ गया था, यानी मुगलों से संबंध विकसित थे इस वजह से। ठीक है, आगे चलते हैं। तो जसवंत सिंह के टाइम पीरियड में कृष्ण लीलाओं के चित्र भी बनाए जाते थे, बहुत सारे चित्र। और मान सिंह का टाइम पीरियड आपको पता है, मान सिंह ने 1803 से स्टार्ट होता है, अंग्रेज अंग्रेजों के समय मान सिंह का टाइम पीरियड था। ठीक है, इसी इसी ने इसके समय नाथों का प्रभाव अधिक आ गया था, अर्थात जो नाथ संप्रदाय है उसके बारे में आप सोचते हो वो वही है।
हेलो ईश्वर जी, ठीक है ना। शैव संप्रदाय से संबंधित चित्र अधिक चित्रित किए गए थे। मानसिंह का आपको पता है नाथों के बहुत सारे मंदिर बनाए थे जोधपुर के अंदर, ध्यान है ना, जोधपुर के अंदर जब मानसिंह पढ़ाया था नाथों को बहुत ही मानता था, शिव भक्त था ये बहुत बड़ा, तो शैव संप्रदाय से संबंधित चित्र बनाए थे, जैसे नाथ चरित्र बना दिया गया। हाँ बिल्कुल पढ़ेंगे। राज सिंह का समय नाथद्वारा शैली का स्वर्ण काल था, बिल्कुल बिल्कुल राज सिंह का समय बिल्कुल उधर जगत सिंह मान सकते हो, राज सिंह का भी समय नाथद्वारा शैली का स्वर्ण काल था, ठीक है। तो देखते हैं अभी मान सिंह के समय नाथों का अधिक प्रभाव दिखाई देता है जोधपुर के अंदर। बहुत सारे मंदिरों का निर्माण किया गया था और आज भी बहुत ज्यादा प्रभाव है जोधपुर के अंदर नाथों का। तो उसी समय शैव संप्रदाय से अधिक संबंधित चित्र बनाए गए थे। नाथ चरित्र है, शिव पुराण है, दुर्गा चरित्र है। और इसी समय एक महाराजा और आए थे इनके बाद तख्त सिंह। तख्त सिंह के समय यूरोपीय प्रभाव आ गया था, ठीक है, यूरोपीय प्रभाव आ गया था क्योंकि संधि हो चुकी थी आपकी जोधपुर के साथ, और जोधपुर के साथ फिर यहाँ पर अंग्रेज भी रहने लग गए थे, तो वो भी अपने कल्चर का विकास कर रहे थे तख्त सिंह के टाइम पर, ठीक है। एक विद्वान है के के मूलर, के के मूलर एक विद्वान है, उनने बोला है के के मूलर नामक एक चित्रकार ने दुर्गादास राठौर का घोड़े पर बैठकर भाले से रोटी सेकते हुए बनाया गया। जैसे दुर्गादास राठौर है वो भाले से रोटी सेक रहा है और किस पर बैठा हुआ है, घोड़े के ऊपर बैठा हुआ है। इसका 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 मतलब क्या है कि, कि जो दुर्गादास राठौर था उसको इतना समय नहीं था कि घोड़े से उतर के रोटी सेक ले, ठीक है ना। इसका मतलब ये भी था कि काफी बिजी थे, यानी उनका पूरा जीवन घोड़े पर ही बीत गया, ठीक है ना, काफी बिजी टाइम शेड्यूल था। और आपको पता है दुर्गादास राठौर को राठौरों का यूलिसेज भी बोलते हैं, अड़बिंदिया मोतिया भी बोलते हैं, गैरी बाल्डी भी बोला जाता है मारवाड़ का। तो उसके बारे में एक कहावत और है कि 24 घड़ी 8 पहर, 24 घड़ी यानी 24 घंटे, और जितने पहर होते हैं 8 पहर, गुड़ले ऊपर वास, सेल अड़ी सु सेक तो बाटी दुर, दुर्गादास, यानी सेल अड़ी यानी बैठा बैठा ही सेक रहा है, बाटी यानी रोटियां दुर्गादास, ठीक है। 24 घड़ी 8 पहर गुड़ले ऊपर वास, सेल अड़ी सेक तो बाटी दुर्गादास। बिल्कुल महामंदिर का निर्माण करवाया था जो नाथों का सबसे बड़ा मंदिर है, आज के समय में भी काफी मान्यता है। आगे चलते हैं। इसके अलावा जोधपुर शैली में प्रेम कहानियों के सबसे ज्यादा चित्रण किया गया है, जिसमें देखते हैं ढोला मारू है, महेंद्र मूमल का आपने नाम सुना होगा, और वीरमदेव सोनगरा, वीरमदेव सोनगरा की कहानी सुनी होगी, चौहान वंश से रिलेटेड थे, कानड़देव चौहान के पुत्र थे वीरमदेव सोनगरा, ठीक है। और ढोला मारू है ही है महेंद्र मूमल, तो ये इनके नाम आप ध्यान रखना, ठीक है ना। ये सारी की सारी प्रेम कहानियां हैं, जोधपुर शैली के अंदर इनका चित्रण सबसे ज्यादा किया गया।
ठीक है, इसके अलावा जोधपुर शैली के अंदर बादलों का यूज भी किया गया है, बादलों का प्रभाव सबसे ज्यादा है। ठीक है, हाशिए में पीले रंग का यूज किया गया है। हाशिए मतलब जो पीछे वाला बैकग्राउंड होता है उसमें पीले रंग का यूज किया गया है। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना। अगली शैली के अंदर चलते हैं हम, बीकानेर शैली, जो कि मारवाड़ की उपशैली है। इसके बारे में आप यही ध्यान रखेंगे कि महाराजा राय सिंह के समय ये स्टार्ट हुई थी और भागवत पुराण का चित्रण करवाया गया था। और अनूप सिंह का समय यहाँ का गोल्डन पीरियड था पेंटिंग का, यानी चित्रकला शैली का स्वर्ण काल किसका पीरियड था? आपके अनूप सिंह का। इसके अंदर हम दो चीजों को पढ़ेंगे, एक तो उस्ता कला पढ़ेंगे और एक मथेरण कला पढ़ेंगे। उस्ता कला के बारे में देखते हैं और मथेरण कला क्या होती है। ठीक है, आपको देख लेते हैं उस्ता कला के बारे में। उस्ता कला क्या होती है? आपकी ऊंट की खाल होती है, उस पर सोने की चित्रकारी की, जा, की जाती है। ठीक है, मथेरण कला को फ्रेस्को बोला जाता है, जबकि उस्ता कला ऊंट की खाल पर सोने से चित्रकारी की जाती है, ये भी आप ध्यान रखना। और इसके इसको कौन लेके आया था? जिनका गोल्डन पीरियड था चित्रकला का बीकानेर के टाइम का, अली रजा तथा रुकनुद्दीन नामक दो कलाकारों को कहां से लेके आए थे? ये लाहौर से लेके आए थे। कौन लेके आया था? आपके महाराजा अनूप सिंह। और बीकानेर में उस्ता कला प्रारंभ की गई थी। उस्ता कला में ऊंट की खाल पर सोने की चित्रकारी की जाती है और इसके जो प्रसिद्ध कलाकार हैं वो है हिसामुद्दीन। ठीक है, हिसामुद्दीन को उस्ता के लिए क्या मिल चुका है? पद्म श्री से नवाजा जा चुका है। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। देख लेते हैं बीकानेर के कैमल हाइट ट्रेनिंग सेंटर में उस्ता कला सिखाई जाती है, यानी आज भी यदि आप वहां पर एडमिशन लेते हो तो आप सीख सकते हो। क्या सीख सकते हो? कैमल हाइट ट्रेनिंग सेंटर में उस्ता कला किस तरीके से ऊंट की खाल पर सोने की चित्रकारी की जाती है। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखना कि सोने की चित्रकारी किस तरीके से ऊंट की खाल पर की जाती है। तो उस्ता कला पूरी होगी हमारी। आगे चलते हैं, ठीक है ना, मथेरण कला के तरफ चलते हैं। मथेरण कला क्या होती है कि गीला प्लास्टर होता है, गीला प्लास्टर होता है, जैसे कोई दीवार है उस पर प्लास्टर किया जाता है, आपके घर बार में भी कभी कभार प्लास्टर होता हो रहता होगा, तो ये गीला प्लास्टर होता है तो उसी के ऊपर चित्र बना दिए जाते हैं। जैसे कोई भी चित्र बना दिया गया तो गीले प्लास्टर पर ही बना दिया जाता है, तो इसको मथेरण कला कहते हैं। ये RAS प्रीलिम्स तथा मेंस में कई बार पूछी गई है। और मथेरण क्या होता है? मथेरण जैनों की उपजाति है और इन्होंने ही इस कला का प्रारंभ किया गया था। फ्रेस्को भी बोला जाता है इसको, अराथारा भी कहा जाता है और अणा भी कहा जाता है, पणा भी कहा जाता है। तो ध्यान देना, ये भी पूछ सकता है कि सीधे क्या फ्रेस्को किसको कहा जाता है।
ठीक है, मथेरण कला ना देते हुए फ्रेस्को को भी आप याद रखिए। फ्रेस्को किसको कहा जाता है? गीले प्लास्टर पर चित्र बनाए जाते हैं उसको कहा जाता है, या फिर इसका दूसरा नाम मथेरण है, या फिर इसे अराथारा, अराथारा से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अराथारा क्या है? मथेरण कला है, कौन सी कला, या फिर गीले प्लास्टर पर चित्र बनाए जाते हैं, इस तरीके से ऑप्शन दे देते हैं। शेखावटी क्षेत्र के अंदर मथेरण कला को क्या कहा जाता है? मथेरण कला को कहा जाता है पणा। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखिए, पणा किसको कहा जाता है? मथेरण कला को। आगे चलते हैं, बीकानेर चित्र शैली के बारे में देख लेते हैं कि बीकानेर चित्र शैली पर किस किस का प्रभाव दिखाई देता है। आपके पंजाबी का प्रभाव दिखाई देता है, क्योंकि बीकानेर देखते हो आप पंजाब से ही लगा हुआ है। ऊपर देखते हैं गंगानगर हनुमानगढ़ के बगल में बीकानेर है और ऊपर पंजाब है, तो पंजाबी का प्रभाव है इस पर। ठीक है, इसके अलावा दक्कनी का प्रभाव है, दक्कन से भी कुछ चित्रकार आए होंगे तो उनका भी प्रभाव आ गया। और तीसरा मुगल, मुगलों से संबंध रहे हैं तो मुगलों का प्रभाव तो हो गई चित्रकारी पर। ठीक है, एक और चीज कही जाती है बीकानेर शैली के बारे में कि यहाँ पर जो जितने ज्यादा जितने भी चित्रकार थे उसमें से ज्यादातर मुस्लिम चित्रकार थे, और मुस्लिम चित्रकारों के द्वारा हिंदुओं की जो कथाएं जैसे रामायण हुई, महाभारत हुई, पौराणिक चित्रों का अंकन किसके द्वारा किया जाता था? मुस्लिम चित्रकारों के द्वारा किया जाता था। ठीक है, तो सांप्रदायिक सद्भाव भी दिखता है इसमें, सांप्रदायिक आपका सद्भाव, तो ये भी ध्यान रखना, सांप्रदायिक सद्भाव किस चित्रकला शैली में दिखाई देता है, तो वो कौन सी है? बीकानेर शैली है। जैसे बोल देखते हैं कि तेरा सारा जहर उतर जाएगा, तेरा सारा जहर उतर जाएगा, दो दिन मेरे शहर में रहकर तो देख, दो दिन मेरे शहर में रहकर तो देख, अर्थात बीकानेर में रहकर तो देख। ठीक है, और बीकानेर चित्रकारों चित्रकारों की खासियत है कि वो अपने साथ नाम तथा तिथि अंकित करते हैं, नाम तथा तिथि। जैसे किसी चित्रकार ने चित्र बनाया तो उसके नीचे क्या करेंगे, इस जगह अपना नाम लिखेंगे, जो भी हो नेम, तथा साथ में किस सन में ये चित्र बनाया गया है। जैसे कि आज सात जनवरी आपकी दो हज़ार इक्कीस है, इस तरीके से तिथि अंकित कर देते हैं, तो ये भी ध्यान रखना। ठीक है, बीकानेर जो शैली थी आपने देख ली, काफी इंपॉर्टेंट शैली है, इसके बारे में आपको ध्यान होना चाहिए। अनूप सिंह का टाइम गोल्डन पीरियड है, इतना ध्यान रखना है। राय सिंह के समय भागवत पुराण का चित्रण किया गया था। इसकी जो विशेषता है उस्ता कला और मथेरण कला। उस्ता कला को देख लेते हैं। अनूप सिंह जिनका गोल्डन पीरियड था पेंटिंग्स का, वही लेके आए थे दो चित्रकारों को। कहां से लेके आए थे? आपके लाहौर से। नाम क्या था? अली रजा और रुकनुद्दीन। ठीक है, उस्ता कला प्रारंभ कर देते हैं ये कहां पर? आपके जोधपुर के अंदर, बीकानेर के अंदर। ठीक है, उस्ता कला क्या है? सिंपल सा है, ऊंट की खाल है, उस पर सोने से चित्रकारी करनी है। ठीक है, इसके दूसरे कलाकार कौन है? हुसामुद्दीन, पद्मश्री मिल सक मिल चुका है। और बीकानेर के अंदर ही यदि आप उस्ता कला सीखना चाहते हो तो कैमल हाइड ट्रेनिंग सेंटर जा सकते हो।
बीकानेर की और दूसरी कला की विशेषता क्या है? मथेरण कला। मथेरण क्या है? जैनों की एक उपजाति है और मथेरण का मतलब ही ये है कि गीला प्लास्टर पर चित्र बना देते थे सीधे। और इसका दूसरा नाम क्या है? फ्रेस्को। फ्रेस्को आप याद रखोगे। इसके साथ ही अरथारा और शेखावटी क्षेत्र में इसको पड़ा कहा जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं, ठीक है ना, और डेट और तिथि वगैरह ध्यान रखना। अब देखते हैं जो सबसे शानदार शैली है किशनगढ़ी शैली, जो कि आपके मारवाड़ की ही एक उपशैली है, ठीक है ना। किशनगढ़ शैली का ध्यान होगा आपको, भारत की मोनालिसा, भारत की मोनालिसा, ठीक है ना, याद आ गया होगा अब तो। बड़ी ठणी किशनगढ़ शैली। तो इसको शैली को प्रकाश में लाना यानी प्रभाव में लाने वाले कौन थे? फैयाज अली और एरिक डिक्सन। इनका नाम ध्यान रखना, किशनगढ़ शैली में फैयाज अली तथा एरिक डिक्सन किसमें लेके आए थे? प्रकाश में लेके आए थे, सबके सामने लेके आए थे, उससे पहले कोई नहीं जानता था इसको। और सामंत सिंह के समय जो वहां के महाराजा थे किशनगढ़ के, उनके समय किशनगढ़ शैली का गोल्डन पीरियड था। ये दो चीज हो गई आपकी, दो फैक्ट हो गए, एक ये फैक्ट हो गया और दूसरा ये फैक्ट हो गया। ठीक है, फैयाज अली और एरिक डिक्सन प्रकाश में लेके आए, ठीक है, दुनिया के सामने लेके आए। और सावंत सिंह का टाइम पीरियड क्या है आपका? किशनगढ़ शैली का स्वर्ण काल है। तीसरा देख लेते हैं, वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव अधिक होने के कारण कृष्ण की लीलाओं का चित्रण किया गया है। कृष्ण की लीलाओं का चित्रण किया गया है। एक तो है आप देखते हो मोनालिसा देखते हो, उसके अलावा कृष्ण की लीलाओं का चित्रण क्यों किया गया है? क्योंकि किशनगढ़ के आसपास वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव अधिक था, इस वजह से, ठीक है ना। रसिक बिहारी थे एक चित्रकार, रसिक बिहारी की तस्वीर को बणी तणी कहा जाता है, जिसका चित्रकार कौन है? निहाल चंद है। इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि निहाल चंद्र ने तो बणी थणी नामक चित्र बनाया है, ठीक है, ठीक है, और इसने तो बना दिया निहाल चंद्र ने कोई चित्र बना दिया, किसी स्त्री का चित्र बनाया, लेकिन रसिक बिहारी ने क्या कहा इसको? बणी ठणी कहा था। और एरिक डिक्सन जो कि प्रकाश में लेके आए थे, इसको क्या बोल दिया? भारत की मोनालिसा। मोनालिसा का नाम तो सुना होगा आपने। और मोनालिसा जो यूरोप में, यूरोप के अंदर चित्र बना था मोनालिसा को, तो भारत की मोनालिसा किसको कह दिया गया? आपकी बणी ठणी को, जिस जो किसने बनाई थी? निहाल चंद। और सामंत सिंह के समय बनाया था। शासक कौन था? सामंत सिंह। आगे चलते हैं, देखो बणी ठणी एक चित्र हो गया, इसके अलावा एक दूसरा चित्र और है, इसके बारे में भी क्वेश्चंस पूछा गया है। दूसरा प्रमुख चित्र कहाँ का है? किशनगढ़ शैली का चांदनी रात की गोष्ठी। ये किसने बनाया है? आपके अमीर चंद्र ने बनाया, ठीक है। अमीर चंद्र ने किस किसका चित्र बनाया है? चांदनी रात की गोष्ठी का। आगे चलते हैं।
तो ये याद रखना आप कि चांदनी रात की गोष्ठी का चित्र किसने बनाया है? अमीर चंद्र ने बनाया है। किशनगढ़ शैली पर जिस शैली का सबसे बड़ा प्रभाव है वो है कांगड़ा शैली। कांगड़ा शैली कहाँ की शैली है आपकी? हिमाचल प्रदेश। जो पहाड़ी क्षेत्रों की शैली है ना, वो उसको क्या कहते हैं? कांगड़ा शैली, हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड वाली शैली, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना। नारी सौंदर्य का अधिक चित्रण बड़ी थड़ी देख ही लिया आपने, सावन सिंह ने जो बनाई है। और नारी पात्रों के नाक में बाली इस शैली की प्रमुख विशेषता है, यानी जो भी चित्र देखोगे आप, चांदनी रात की गोष्ठी हो या फिर बड़ी धड़ी हो, नाक में बाली जरूर होगी। आगे चलते हैं और देख लेते हैं अजमेर शैली के बारे में देख लेते हैं। अजमेर शैली के अंदर क्या है, साहिबा नामक एक महिला का चित्र, महिला चित्रकार का नाम मिलता है केवल, ठीक है ना, ये भी ध्यान रखना। नागौर शैली के अंदर बुझे हुए रंग का प्रयोग किया गया, यानी चटकदार रंगों का यूज नहीं किया गया, बल्कि बुझे हुए रंगों का प्रयोग किया गया है। इसके अलावा आपके पारदर्शी वेशभूषा का भी यूज किया गया है, पारदर्शी वेशभूषा का यूज किया गया। देखते हैं जैसलमेर शैली की तरफ बढ़ते हैं हम। जैसलमेर शैली के अंदर मूमल का चित्रण किया गया है। महेंद्र मूमल का नाम ध्यान आपने सुना ही होगा, और करंट अफेयर्स की आपकी मूमल आती है वार्षिक अंक, और इसका आ, कल नाइन नौ जनवरी को मैं मूमल कराऊंगा। जो वार्षिक अंक है पूरी की पूरी मूमल कराई जाएगी उसी दिन, वार्षिक अंक, ठीक है, जो कि आपका जो एग्जाम आ रहा है उसके लिए काफी उपयोगी रहेगी, ठीक है ना। तो जैसलमेर शैली के अंदर महेंद्र मूमल का चित्रण किया गया है, और इस शैली पर किसी भी शैली का प्रभाव नहीं है, ना तो मुगल शैली का प्रभाव है, ना ही कांगड़ा शैली का प्रभाव है। तो क्वेश्चन इस तरीके का भी पूछा जा सकता है कि ऐसी राजस्थान की कौन सी शैली है जिस पर किसी भी शैली का प्रभाव नहीं है, तो वो कौन सी है आपकी? जैसलमेर शैली है, ठीक है। बड़ी ठड़ी पर उन्नीस सौ तिहत्तर पर डाक टिकट, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे चलते हैं। अब देखते हैं डूनार्ड स्कूल ऑफ पेंटिंग्स की तरफ, यानी डूनार्ड शैली की तरफ चलते हैं, ठीक है ना। मैंने बताया था इसमें कौन कौन सी जयपुर शैली है, अलवर शैली है, उणियारा टोंक वाली शैली है, ये सारी की सारी शैली आएंगी इसमें। देख लेते हैं, सबसे पहले जयपुर शैली की तरफ चलते हैं। आपको पता है जयपुर शैली पर सबसे ज्यादा प्रभाव किसका है? मुगल शैली का प्रभाव है। और क्यों प्रभाव है? क्योंकि जब मुगल्स आए थे तो उसी टाइम पीरियड में मुगलों से इनके संबंध हो गए थे, यानी वैवाहिक संबंध भी हो गए थे, और सबसे ज्यादा जो विश्वस्त व्यक्ति थे वो आपके जयपुर वाले थे मुगलों के लिए। तो इस वजह से मुगल शैली के अंदर मुगल शैली का सबसे ज्यादा प्रभाव जयपुर शैली पर ही पड़ा है।
ठीक है, देखते हैं महाराजा मानसिंह के समय यशोदा का चित्र बनाया गया था यहाँ पर। और मिर्जा राजा जयसिंह के समय कौन कौन सा बनाया गया था? बिहारी सतसई का नाम आपने सुना होगा, बिहारी पुरस्कार भी सुना होगा। तो महाराज मिर्जा राजा जयसिंह के समय बिहारी सतसई, कृष्ण रुक्मणी और गीत गोविंद के चित्र बनाए गए थे। मिर्जा राजा जयसिंह ने अपनी रानी, ठीक है ना, चंद्रावती की याद में ये चित्र बनाए थे सारे के सारे। कौन कौन से बनाए थे? बिहारी सतसई है, कृष्ण रुक्मणी है और गीत गोविंद है। इसके अलावा सवाई जयसिंह ने आमेर के अंदर सूरत खाने की स्थापना की थी, ठीक है ना। किसने की थी? सवाई जयसिंह ने की थी, ये भी आप याद रखें। देखो यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहे हैं भित्ति चित्रों के लिए या फिर आदम का चित्रों के लिए। महाराजा ईश्वरी सिंह, ठीक है, आपको याद होगा तुंगा का युद्ध याद होगा और माधो सिंह ईश्वरी सिंह के मध्य जो युद्ध हुए थे, ठीक है। तो महाराजा ईश्वरी सिंह के समय भित्ति चित्र अधिक बनाए गए थे, ठीक है। और साहिब राम नामक चित्रकार बहुत फेमस था और इसने चित्र बनाए थे किसके? ईश्वरी सिंह के चित्र बनाए थे। कैसा चित्र बनाया था? आदमकद, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। तो जयपुर शैली में कौन कौन सी विशेषताएं? सबसे ज्यादा मुगल शैली का प्रभाव पड़ा गया है, ठीक है। और मिर्जा राजा जयसिंह ने कौन कौन से चित्र बनाए अपनी रानी के लिए? बिहारी सतसई, कृष्ण रुक्मणी और गीत गोविंद। इसके अलावा सूरत खाने का निर्माण किसने किया है? सवाई जयसिंह ने। और ईश्वरी सिंह के समय सबसे ज्यादा वॉल पेंटिंग्स यानी भित्ति चित्र बनाए गए हैं, जो कि किसने बनाए हैं? साहिब राम नामक व्यक्ति ने बनाए। आगे चलते हैं और देख लेते हैं। ईश्वर सिंह के बाद आपको पता है ईश्वर सिंह ने आत्महत्या कर ली थी ईसर लाट से कूदकर। उसके बाद आए अगले शासक माधो सिंह। माधो सिंह के समय में भी भित्ति चित्र बने थे और माधो सिंह के समय पुंडरीक हवेली के अंदर भित्ति चित्र प्रमुख है, यानी याद रखना आप, पुंडरीक हवेली के अंदर भित्ति चित्र बनाए गए थे किसके समय पर? माधो सिंह के समय। आगे देखते हैं, अगले शासक की तरफ चलते हैं, प्रताप सिंह, जिसने आपके हवा महल बनवाया था, ठीक है। तो इसका time period golden period of paintings, Jaipur की चित्रकला शैली का स्वर्ण काल था प्रताप सिंह का समय, ठीक है। और इस समय प्रताप सिंह के समय पर लालचंद नामक चित्रकार ने पशुओं की लड़ाई के दृश्य बनाए थे, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना, गोल्डन पीरियड किसका है आपका? प्रताप सिंह का, ठीक है। जैसे कि हम देखते हैं मेवाड़ के अंदर जगत सिंह का गोल्डन पीरियड है, उसी तरीके से प्रताप सिंह का जो जयपुर शैली के अंदर स्वर्ण काल माना जाता है। और इसके समय में कौन था? लालचंद को याद रखना, पशुओं की लड़ाई के दृश्य बनाए जाते थे। अब देख लेते हैं जयपुर शैली की विशेषताएं। देखो आदम, आदम का चित्र किसने बनाए थे सबसे ज्यादा? ये मैंने आपको बता दिया है, किसने बनाए थे? ईश्वरी सिंह ने। भित्ति चित्रण ईश्वरी सिंह ने भी बनाए थे, लेकिन सबसे ज्यादा आपके माधो सिंह ने। उद्यान चित्रण भी यहाँ पर बनाए जाते थे, जैसे मुगल, जैसे मुगलों का प्रभाव किस तरीके से, मुगल क्या है कि उस टाइम पर उद्यानों का निर्माण करते थे। आपको पता है जो बाबर था, बाबर लेके आया था कई उद्यान चित्रण वगैरह लेके आया था, फिर हुमायूं ने भी बनवाए थे अकबर के टाइम पर। तो वहीं से ये परंपरा आई है, ये मुगल शैली का प्रभाव है सीधा सीधा। और इसके अलावा हाथियों का चित्रण, हाथियों का युद्ध भी मुगल्स करवाते थे, तो यहाँ पर भी इसका प्रभाव आया था। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखते हैं ढूंढाड़ शैली की एक और उपशैली के पास चलते हैं हम, अलवर शैली। ठीक है, अलवर भी जो कछवाहा राजवंश था उसी से रिलेटेड है। ठीक है, तो उस टाइम उस टाइम पीरियड में थे यहाँ के महाराजा आपके विनय सिंह। विनय सिंह के टाइम पीरियड को क्या कहते हैं, अलवर शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है, यानी गोल्डन पीरियड ऑफ अलवर शैली का। ठीक है, इन्हीं के समय पर बलदेव नामक एक चित्रकार ने शेखवादी की पुस्तक गुलिस्ता का चित्रण किया गया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि गुलिस्ता का चित्रण किसने किया था, तो बलदेव नामक चित्रकार ने किया था। और ये बुक किसकी लिखी गई थी, शेखवादी की पुस्तक लिखी गई थी। अलवर शैली की एक विशेषता और है कि इसमें वेश्याओं के चित्रण बनाए गए थे। एकमात्र शैली है चित्रकला की जिसमें वेश्याओं के चित्र बनाए गए थे, वो कौन सी है, अलवर शैली। और यहाँ पर शिवदान सिंह के समय कामशास्त्र, कामशास्त्र आपको पता ही है किससे रिलेटेड है, तो उसका भी चित्रण किया गया था। किसके समय किया था, शिवदान सिंह के समय किया गया था। ठीक है, एक चित्रकार के बारे में और कहा जाता है कि मूलचंद नामक एक चित्रकार था जिसने हाथी दांत पर चित्रकारी करता था, हाथी दांत पर, यानी हाथियों के दांत पर ही चित्रकारी कर देता था। ऐसे ऐसे व्यक्ति भी अलवर शैली के अंदर स्थित है। कौन है, मूलचंद नामक चित्रकार। ठीक है, तो देख लो एक बार अलवर शैली को द्वारा कि विनय सिंह के समय गोल्डन पीरियड था, बलदेव ने गुलिस्ता का चित्रण किया था, वैश्याओं के चित्र बनाए गए हैं और कामशास्त्र भी चित्रित हुआ है किसमें, शिवदान सिंह के समय। और इसके अलावा आखिरी बात है कि हाथी दांत पर भी चित्रकारी की जाती थी, वो व्यक्ति कौन था, मूलचंद। अब देख लेते हैं अलवर शैली की क्या क्या विशेषताएं। लघु चित्रण यानी छोटे छोटे चित्र बनाए जाते थे, ना कि बड़े चित्र। योगासन के चित्र बनाए दिए जाते थे। ठीक है, इसके अलावा हाशिए में बेल बूटों का यूज किया जाता था। बेल बूटों का प्रयोग अर्थात बैकग्राउंड के अंदर बेल बूट यानी जो बेल बूट होते हैं उनका यूज कर दिया जाता था। ठीक है, जैसे आप देखते होंगे, जैसे ये चित्र बनाया इस तरीके से बॉर्डर लाइन पे बेल बूटों का, पीछे की तरफ बेल बूटों का यूज कर दिया जाता। राजगढ़ जो कि अलवर की एक तहसील है अभी इस टाइम पर, वहां पर शीश महल का चित्रण राव बख्तावीर बख्तावर सिंह के द्वारा करवाया गया। ठीक है, यहीं से चित्रकला की अलवर शैली का विकास हुआ, ये भी आप याद रखना। अब अलवर शैली के बाद में आपको पता चल गया क्या क्या है इसके अंदर। आपका महाराजा विनय सिंह का गोल्डन पीरियड था, बलदेव ने गुलिस्ता का चित्रण किया था, वेश्याओं के चित्र बनाए जाते थे सबसे ज्यादा, और शिवदान सिंह के समय कामशास्त्र का चित्रण हुआ था। इसके अलावा मूलचंद नामक एक चित्रकार ने हाथी दांत के भी चित्र बनाए थे। ठीक है, आगे चलते हैं हम।
अब देख लेते हैं उड़ियारा शैली की तरफ चलते हैं। उड़ियारा कहां पर स्थित है? आपका टोंक के अंदर स्थित है उड़ियारा शैली, ठीक है। इसको देख लेते हैं। उड़ियारा शैली कछवाहों की, जो कछवाहा था ना, आमिर के कछवाहा वंश की नरुका शाखा का प्रमुख ठिकाना है, ठिकाना है नरुका शाखा का। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे कौन सी शाखा का ठिकाना है, आपकी नरुका शाखा का ठिकाना है, ठीक है। इसके ऊपर किस किस का प्रभाव पड़ता है उड़ियाना शैली के अंदर? आपके एक तो ढूंढाड़ यानी ढूंढाड़ शैली का और बूंदी का प्रभाव देखने को मिलता है। तो दो चीजें आपको याद रखनी है इसके बारे में, उनियारा शैली या फिर उनियारा शैली जो कि टोंक की है। एक तो नरका शाखा का प्रमुख ठिकाना है जो कि कछवाहों की थी, और ढूंढाड़ और बूंदी का प्रभाव मिलता है। चित्रकार कौन से हैं यहाँ के आपके? भीमा है, भीम है, मीर बख्श है, काशी और राम लखन। चित्रकारों के बारे में नहीं पूछा जाएगा, केवल आपसे ये पूछ लेगा कि ये शैली किसकी उपशैली है, तो आप ये ध्यान रखना कि ये जो ढूंढाड़ की एक उपशैली है और इस पर किस किस का प्रभाव है, ढूंढाड़ और बूंदी का प्रभाव है, बस इतना ध्यान रखना। अब देख लेते हैं शेखावटी शैली की तरफ चलते हैं हम। शेखावटी शैली के लिए शेखावटी के अंदर कौन कौन सी विशेषताएं थी, कौन कौन से चित्रों की विशेषताएं यहाँ पर उपलब्ध थी, उसके बारे में एक बार हम चर्चा कर लेते हैं। शेखावटी शैली के बारे में देख लेते हैं, ठीक है ना, वो देख लेते हैं। अब हम देखते हैं शेखावटी शैली के बारे में। शेखावटी शैली के अंदर, अच्छा एक सेकेंड, एक second, good evening Dinesh ji. हाँ बिल्कुल, इसमें मारवाड़ के अंदर एक प्रेम कथा है ये, ठीक है। चलते हैं आगे। प्रणाम सुनील जी। अच्छा विजुअल नहीं आ रहा। गुगलेन शर्मा जी हेलो, ठीक है। मुम्बल, हाँ मारवाड़ की एक प्रेम कथा है जैसलमेर वाली। Dinesh ji good morning. Narottam ji, RJ पच्चीस सवाई माधोपुर से राम राम जी। दिनेश जी हाँ जी सर, गुरुदेव सोडाला से। ओके, तो शेखावटी शैली की तरफ चलते हैं हम। शेखावटी शैली क्यों प्रसिद्ध है एक बार देख लेते हैं। एक तो ये भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है सबसे ज्यादा, भित्ति चित्र यानी वॉल पेंटिंग्स के लिए प्रसिद्ध है ये। इसके अलावा इसके ऊपर आपकी जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी का सबसे ज्यादा प्रभाव इसी के ऊपर दिखाई देता है। कंपनी शैली का सबसे ज्यादा प्रभाव किस पर है? आपकी शेखावटी शैली के ऊपर ही दिखाई देता है। इसके अलावा नीले व हरे रंगों का यूज किया जाता है, इसके ऊपर नीले तथा हरे रंगों का सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है, ये भी आप ध्यान रखना। इसके अलावा उदयपुर वाटी में जोगीदास की छतरी भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। ये कभी कभार पूछ लिया जाता है। उदयपुर वाटी पता है आपको कहाँ पर स्थित है? सीकर झुंझुनू की साइड में स्थित है। तो वहां पर जोगीदास की छतरी भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। और इन भित्ति चित्रों का चित्रकार कौन था? देवा इन भित्ति चित्रों का आ, वो था, चित्रकार था। इसके अलावा भरत फतेहपुर की गोयनका हवेली की भित्ति चित्र भी आकर्षक है। तो शेखावटी शैली के अंदर आपको क्या क्या याद रखना है कि भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, सबसे पहली चीज ये है। इसके अलावा कंपनी शैली का प्रभाव भी यहाँ पर दृष्टिगोचर होता है, ठीक है। नीले और हरे रंगों का यूज किया जाता है। और उदयपुर वाटी में जोगीदास की छतरी भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है और इसका चित्रकार कौन था? देवा था, देवा, ठीक है। आगे चलते हैं, अब देखते हैं हाड़ौती शैली के अंदर चलते हैं। हाड़ौती शैली के अंदर इसकी तीन उपशैलियां थी। कौन कौन सी थी आपकी? एक बूंदी थी, कोटा थी और एक झालावाड़ थी। काफी इंपॉर्टेंट शैलियां हैं ये वाली तीनों की तीनों। बूंदी, यहां से क्वेश्चंस हमेशा ही पूछा जाता है, ठीक है ना। यहां से क्वेश्चंस हमेशा पूछा जाता है। कौन सी शैली से? आपकी बूंदी शैली से। इस शैली का प्रारंभ कब हुआ था? आपके राव सुरजन के समय। राव सुरजन हाड़ा जो कि चौहान वंश से रिलेटेड थे, हाड़ा चौहान थे, वो उनके टाइम पीरियड में यह शैली प्रारंभ होती है। पहली बात तो ये है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम, इसके बाद देख लेते हैं आपका राव रतन सिंह के समय दीपक तथा भैरवी राग नामक चित्र बनाए गए थे। तो ये भी आप ध्यान रखिए, दीपक तथा भैरवी राग चित्र किसके टाइम पीरियड में बनाए गए थे? राव रतन सिंह के टाइम पीरियड में। इसके अलावा आपके शत्रुसाल के समय रंग महल का निर्माण किया गया था, ठीक है। और भित्ति चित्रों के लिए क्या प्रसिद्ध है? आपके रंग महल भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और उम्मेद सिंह का समय बूंदी चित्रकला शैली का स्वर्णकाल कहा जाता है। गोल्डन पीरियड किसका? उम्मेद सिंह का। यदि बूंदी शैली से क्वेश्चंस आए तो आपका एक तो राव सुरजन हारा के समय ये शैली प्रारंभ हुई थी, इससे आ सकता है, या फिर बूंदी किले के अंदर चित्रशाला का निर्माण, चित्रशाला किस शैली के अंदर इसका निर्माण किया गया था, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। क्यों पूछा जाता है? क्योंकि इसको जो भित्ति चित्रों का स्वर्ग कहते हैं, इस वजह से यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा पशु पक्षी हुए प्रकृति चित्रण, तो इसकी आपको पता ही विशेषता है ये। पशु पक्षियों का सबसे ज्यादा चित्रण कहां पर किया गया है? आपका बूंदी शैली के अंदर किया गया है, और प्रकृति चित्रण का, और इसके ऊपर मेवाड़ शैली का भी प्रभाव है। तो बूंदी शैली के अंदर हम चार से पांच चीजों को देखते हैं, केवल विशेषताओं को याद रखते हैं। एक तो राव सुरजन हाड़ा चौहान को याद रखते हैं, शैली प्रारंभ होती है। दूसरा दीपक तथा भैरवी राग के चित्र किस टाइम पीरियड में बनाए गए थे? राव रतन सिंह के टाइम पीरियड में बनाए गए थे।
अच्छा, लिखकर पढ़ा है, लिखा हुआ है ऑलरेडी, आज थोड़ा ऐसे ही है इस वजह से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तीसरा था शत्रुसाल के समय रंग महल का निर्माण करवाया गया था जो कि भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध था। इसके अलावा आप चित्रशाला को याद रखोगे, ठीक है ना। चित्रशाला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ऑलरेडी क्वेश्चंस पूछा गया है, कई एग्जामों में द्वारा भी पूछा जा सकता है, ठीक है। पशु पक्षी तथा प्रकृति चित्रण कहाँ की विशेषता है? ये बूंदी चित्र शैली की ही विशेषता है, ठीक है। आपके पास चार से पांच फैक्ट हो गए और यहाँ से क्वेश्चंस बनने की, हर एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस बनने की संभावना है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आप। आगे चलते हैं, कोटा शैली की तरफ देखते हैं। कोटा शैली किसके टाइम पीरियड में शुरू हुई? एक तो आपको ध्यान रखना है किसके टाइम पीरियड में शुरू हुई, दूसरा कौन कौन से चित्रकार फेमस हैं और कौन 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 से चित्र बनाए गए हैं। तो देख लेते हैं पहली चीज, कोटा के अंदर महाराव राम सिंह के समय कोटा चित्र शैली का प्रारंभ होता है और भीम सिंह के समय क्या होता है, आपके कृष्ण लीलाओं का अधिक अंकन होता है। कृष्ण लीला यानी कृष्ण से रिलेटेड सारी की सारी चित्रकारी की जाती है। इसके अलावा आप देखते हो उम्मेद सिंह का समय कोटा शैली का क्या कहा जाता है, गोल्डन पीरियड। गोल्डन पीरियड किसका टाइम पीरियड है? आपके उम्मेद सिंह का। और इसके एक प्रमुख चित्रकार हैं, प्रमुख चित्रकार कौन है? डालू नामक एक चित्रकार है, डालू नामक एक चित्रकार है जिन्होंने रागमाला का चित्रण किया है। अब ये भी कई बार क्वेश्चंस पूछा गया है कि शिकार के दृश्य किस शैली की विशेषता है, तो ये इसका आंसर क्या होगा? कोटा शैली, चित्रकला शैली की विशेषता क्या है? शिकार के दृश्य, ठीक है। इसके अलावा शिकार के दृश्य के अलावा नारी सौंदर्य का सबसे अधिक चित्रण भी कोटा शैली के अंदर किया गया, ये भी आप याद रखोगे, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं प्रमुख आधुनिक चित्रकार, ठीक है। प्रमुख आधुनिक चित्रकार में देख लेते हैं रामगोपाल विजयवर्गीय हैं ये, ठीक है। रामगोपाल विजयवर्गीय जो प्रमुख आधुनिक चित्रकार हैं, सबसे अग्रणी चित्रकार माने जाते हैं राजस्थान के, और सबसे पहले प्रदर्शनी लगाना स्टार्टिंग भी इन्होंने किया था। इनकी साहित्यिक रचना क्या है? अभिसार निशा है, अभिसार निशा इनकी साहित्यिक रचना है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखोगे। इसके अलावा देख लेते हैं गोवर्धन लाल बाबा। गोवर्धन लाल बाबा ने क्या बनाया है? भीलों का चितेरा बनाया है इन्होंने। यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है भीलों का चितेरा किसने बनाया है, तो गोवर्धन लाल बाबा ने बनाया है। और प्रमुख चित्र कौन से हैं इनके? बारात है, ठीक है। इसके अलावा आपने नाम सुना होगा कुंदन लाल मिस्त्री का है, ठीक है। तो कुंदन लाल मिस्त्री ने किसका चित्र बनाया है? महाराणा प्रताप का चित्र बनाया है इन्होंने, कुंदन लाल मिस्त्री ने। और राजा रवि वर्मा जो कि भारत के जो पेंटिंग यानी चित्रकारी के पितामह हैं।
कुंदनलाल मिस्त्री के चित्र को देखते हुए, महाराणा प्रताप के चित्र को देखते हुए राजा रवि वर्मा ने भी महाराणा प्रताप का चित्र बनाया था, ये भी आप याद रखोगे, ठीक है ना। केरल के थे राजा रवि वर्मा, देखी होगी आपने मूवी इनके ऊपर। इसके अलावा सौभाग्य मल गहलोत थे, इन्होंने नीड़ का चितेरा यानी घोंसले का चितेरा बनाया था, ठीक है। इसके अलावा परमानंद चोयल है, भैंसों का चितेरा भी बोला जाता है, ठीक है। नीड़ का चितेरा कहते हैं किसको? सौभाग्यमल गहलोत को कहते हैं। इसके अलावा परमानंद चोयल को किसको कहते हैं? भैंसों का चितेरा कहा जाता है। इसके अलावा स्वान का चितेरा किसको कहा जाता है? जगमोहन मायोडिया को। जगमोहन मायोडिया को क्या कहते हैं? स्वान का चितेरा, ठीक है। आगे चलते हैं, एक है भूर सिंह शेखावत है। भूर सिंह शेखावत को क्या कहा जाता है? देशभक्त तथा क्रांतिकारियों के चित्र बनाए थे इन्होंने सबसे ज्यादा। भूर सिंह शेखावत के बारे में पूछा जा सकता है। इसके अलावा अगले जो चित्रकार देख लेते हैं, ज्योति स्वरूप कछवाहा, चित्र इन्होंने बनाया था इनर जंगल का। इसके अलावा देवकी नंदन शर्मा ने the master of nature and living object भी इनको बोला जाता है। तो आप ये ध्यान रखना किसको क्या बोला जाता है, प्रमुख आधुनिक चित्रकारों के बारे में याद रखना, ठीक है ना। रामगोपाल विजयवर्गीय सबसे अग्रणी चित्रकार हैं। इसके अलावा प्रदर्शनी लगाना स्टार्ट किया था। गुरु का नाम था शैलेंद्र नाथ डे। साहित्यिक रचना थी अभिनार निशा, अभिसार निशा। गोवर्धन लाल बाबा को क्या कहते हैं? भीलो, जो भील, भील एरिया है, भीलों का चितेरा कहते हैं, यानी भीलों के चित्र बनाते थे। प्रमुख चित्र बारात। इसके अलावा कुंदन लाल मिस्त्री को किसका चित्र बनाया था? महाराणा प्रताप का। इन्हीं को देख के जो पूरे भारत के चित्रकला के पिता में है राजा रवि वर्मा ने महाराणा प्रताप का चित्र बनाया था इन्हीं को देखते हुए। इसके अलावा सौभाग्यमल गहलोत को क्या बोलते हैं? नीड़ का चितेरा। याद रखना, ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं वनडे EXAMS के अंदर। और परमानंद चोयल को क्या बोलाते, बोला जाता है? भैंसों का चितेरा। और जगमोहन मायोडिया को आपका स्वान का चितेरा। ठीक है, एक बार देख लेते हैं हम क्या कहां कहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं। ये मैंने करा दिया आपका चित्रकला शैली सारी की सारी, और क्वेश्चंस बाहर नहीं निकलेगा यहां से, ठीक है ना। तो देखा हमने एक बार क्या कौन कौन से स्कूल्स की बात की थी हमने, देख लेते हैं एक बार कौन कौन से स्कूल्स की बात की थी हमने। मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग की बात की थी, जिसमें जैसलमेर के बारे में देखा था, महेंद्र मूमल के चित्रण सबसे ज्यादा हुआ है और किसी भी शैली का प्रभाव नहीं है जैसलमेर शैली पर। बीकानेर शैली के अंदर हमने उस्ता कला तथा मधेरण कला का बात की थी, उस्ता और मथेरण।
उस्ता कला क्या थी? उस्ता कला थी ऊंट के ऊपर, ऊंट की जो ऊंट की खाल पर चित्रकारी करना, सोने से चित्रांकन करना। और मथेरण कला को और क्या बोला जाता है? जो गीला प्लास्टर होता है उस पर चित्रकारी करना, इसको फ्रेस्को भी बोला जाता है, पणा भी बोला जाता है, ठीक है ना, हरा भी बोला जाता है। तो मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग में बीकानेर की चित्रकारी देखी थी। इसी तरीके से हमने जोधपुर शैली का भी देखा था, ठीक है ना, बादलों का चित्रण किया गया है, ठीक है। तो ये आपको सारी की सारी याद रखनी है। इसके अलावा मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स में हमने देखा था नाथद्वारा शैली देखी थी, ठीक है, पिछवाई कला देखी थी इसके अंदर, और आपके देवगढ़ शैली भी देखी थी, देवगढ़ शैली देखी थी, देवगढ़ ठिकाना देखा था, ठीक है। सौभाग्यमल गहलोत को क्या बोलते हैं? भीलों का चित्तौरा बोलते हैं। इसी तरीके से इसी तरीके से हमने मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स के अंदर किशनगढ़ शैली देखी थी। किशनगढ़ शैली काफी फेमस थी यहाँ की, मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग्स की। इसके अलावा ढूंढाड़ स्कूल के अंदर हमने उड़ियारा याद होगा, इसी की उपशैली है, ठीक है। इसके अलावा हमने अलवर शैली देखी थी, अलवर शैली देखी थी, वैश्याओं के चित्र सबसे ज्यादा बनाए गए थे। इसके अलावा वैश्याओं के अलावा सबसे ज्यादा मुगल प्रभाव, ठीक है, कामशास्त्र का चित्रण किया गया था अलवर शैली के अंदर, ठीक है। जयपुर शैली देखी थी, सबसे ज्यादा मुगल प्रभाव था यहाँ पर, प्रताप सिंह का समय स्वर्ण काल था। इस, इस तरीके से हमने पूरा कर लिया। यदि आपका कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो, ठीक है, वरना हम इसको समाप्त करते हैं। बिल्कुल वीडियो को लाइक कर देना। आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, कौन सा? शैलियों से रिलेटेड। हेलो कन्नू चौधरी, लेट हो गए आप, ठीक है। शैलियों से रिलेटेड आपका क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। कल हम कराएंगे आपके राजस्थान के क्रांतिकारी, जितने भी क्रांतिकारी हैं उनके बारे में करेंगे। और 9 जनवरी को <clears throat> 9 जनवरी को 9 जनवरी <clears throat> यानी परसों साढ़े आठ बजे मैं कराऊंगा आपके मूमल। मूमल कौन सी? वार्षिकांक, ईयरली मूमल कराऊंगा, ठीक है ना। पूरी मूमल एक ही हम वीडियो के अंदर समाप्त करेंगे। अच्छा, आपकी फर्स्ट क्लास है क्या? अब साढ़े आठ बजे क्लास है कल आपकी, राजस्थान का क्रांतिकारी आंदोलन, तो उसमें आप आइए। और परसों जो क्लास है 9 जनवरी की, 9 जनवरी को मैं पूरी मूमल कराऊंगा, ठीक है ना। तो याद रखना, उसमें जरूर आना आप, मूमल पूरी कवर करवाऊंगा उसी के अंदर। और भी उसके अलावा मैं आपको उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एमसीक्यू के थ्रू और कुछ फैक्ट्स के थ्रू करवाऊंगा। पूरी मूमल्स को एक ही क्लास के अंदर मैं खत्म करवाऊंगा। कौन सी क्लास होगी आपकी? साढ़े आठ बजे वाली यही क्लास होगी। और मूमल करंट अफेयर्स जो वार्षिकांक आया है अभी जस्ट, उसको कवर करवाएंगे। लाइक जरूर कर देना, ठीक है ना, शेयर जरूर कर देना, ठीक है। चलते हैं, यदि कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो। और मेरा प्रोमो कोड याद रखना GAURAVM, ठीक है, 10% डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। किसी का क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो।
क्वेश्चंस हो तो पूछ सकते हो, ठीक है ना। चलो चलते हैं फिर समाप्त करते हैं। Let's crack Rajasthan exam on India's largest learning platform Unacademy, ठीक है। थैंक यू देखने के लिए। कल की क्लास में स्वागत है राजस्थान के क्रांतिकारी आंदोलन।